Hello friends, welcome to my channel Soni's cooking show. अगर आप मेरा चैनल पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएँ ताकि आपको सारे नोटिफिकेशन मिल सके। साथ ही मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। Thank you. चलिए दोस्तों, मैं आज फिर से हाजिर हूँ आपके लिए एक नई रेसिपी के साथ। आज मैं आपको दाल भरी पूड़ी बनाकर बताने वाली हूँ, जिसे आप dal puri भी कह सकते हैं। अलग जगह पे इसको अलग-अलग वे में भी बोला जाता है। तो आइए दोस्तों, इसको बनाना शुरू करते हैं काफ़ी इजी रेसिपी के साथ, और ये काफ़ी टेस्टी है, आप उसे डिनर लंच कभी भी ले सकते हैं। तो आइए शुरू करें। हम एक प्रेशर कुकर लेंगे और इसको गर्म कर लेंगे। गर्म हो जाने के बाद हम इसमें अपना चना दाल डालेंगे। मैंने एक गिलास चना दाल डाला है और अब हम इसको पानी डाल करके कुक कर लेंगे और एक से दो सीटी इसको होने देंगे। हमने जितना चना डाल दिया है उस हिसाब से हमें इसमें पानी डालना है। तो मैं उसी गिलास से डाल रही हूँ उसमें एक गिलास पानी और साथ ही एक गिलास से थोड़ा कम पानी। तो ये देखिए दोस्तों, हम इसमें डाल देंगे नमक स्वाद अनुसार। मैं यहाँ डेढ़ चम्मच ले रही हूँ। साथ ही हल्दी पाउडर। इसमें नमक और हल्दी पाउडर डालने से इसका टेक्सचर अच्छा होगा और ये जल, ज़्यादा जल्दी पक भी जाएगा। तो ये देखिए दोस्तों, इसका ये बेसिक है जो आपको करना ही है। और साथ में इसमें थोड़ा हींग डाल देंगे। हींग डालने से क्या होता है, ये जो चना दाल है बहुत लोगों को पसंद नहीं आती या बहुत लोगों को सूट नहीं करती, तो ऐसे लोगों के लिए या फिर ऐसे कैजुअली भी हम इसमें हींग और तेज़पत्ता डाल देंगे, जिससे ये आपके पाचन में अच्छा इफेक्ट डाले। अब मैं इसको बंद कर दे रही हूँ। मैं इसको एक सीटी से लेकर के दो तीन सीटी करवा सकती हूँ। अब मैंने उसको हटा दिया है। अब मैं ले रही हूँ एक कढ़ाई, इसमें डाल रही हूँ मैं मस्टर्ड ऑयल। मस्टर्ड ऑयल के गर्म हो जाने के बाद हम इसमें डालेंगे साबुत जीरा और इसको थोड़ा पकने देंगे। साथ ही डालेंगे सूखी लाल मिर्च, कटा एक प्याज। अब इसको अच्छी तरह से भून लेंगे। ये सारी चीज़ें भुन जाने के बाद हम इसमें आगे की चीज़ें डालेंगे। मैं इसमें डाल रही हूँ अदरक का पेस्ट एक चम्मच के आसपास। आप अपनी क्वांटिटी के हिसाब से डाल सकते हैं। मैं यहाँ एक चम्मच ले रही हूँ। साथ ही लहसुन का पेस्ट जो कि मैंने एक चम्मच लिया है, मैं यहाँ छोटे चम्मच से ले रही हूँ। साथ ही रेड चिली पाउडर, जीरा पाउडर, गोलकी पाउडर और जीरा पाउडर मैंने एक एक चम्मच लिया है इसमें। ये मेरा हरी मिर्च का पेस्ट है जो कि मैंने घर पे तैयार किया है। इसको मैं दो चम्मच ले रही हूँ और अब मैं सारे मसालों को भून चुकी हूँ। ये देखिए मैंने सारे मसाले लगभग भुना चुके हैं। अब हम इसमें डाल देंगे अपना बॉईल किया हुआ चना दाल। अब हम इसको अच्छी तरह से पकने देंगे। इसको बिल्कुल ड्राई करना है। अगर आप ड्राई नहीं करेंगे तो फिर ये फील अच्छी तरह से नहीं हो पाएगी। तो ये देखिए दोस्तों, मैंने इसको ड्राई कर लिया है। आप चाहे तो इसको और भी ज़्यादा पका सकते हैं। मैं इसको हल्का ही पका रही हूँ ताकि चना दाल का टेक्सचर बना रहे। अब मैंने इसमें डाल दिया धनिया पत्ता और साथ ही इसको मिला लिया है। तो ये देखिए दोस्तों, ये हमारा हो गया है। ये ज़्यादा पका नहीं है। तो अब हम इसकी आगे की देखते हैं। हम बाउल में आटा ले रहे हैं। मैंने यहाँ पे दो बाउल, छोटे बाउल से आटा लिया है। साथ में जवाइन और मंगरेला डाल दे रहे हैं दो चुटकी और साथ ही थोड़ा नमक और थोड़ा रिफाइन ऑयल। अब हम इसको अच्छी तरह से मिला लेंगे और फिर एक डो तैयार करेंगे। हमें डो को नॉर्मली रखना है, ज़्यादा इसको हार्ड या ज़्यादा लूज़ नहीं रखना है। जैसा कि हम डो अपनी रोटियों के लिए तैयार करते हैं वैसे ही इसको डो तैयार करना है। हमें डो को काफ़ी अच्छी तरह से मल के तैयार करना है ताकि ये काफ़ी सॉफ्ट हो जाए। और हम इसको अभी 10 मिनट के लिए रेस्ट करने देंगे। इसके बाद हम इसकी छोटी छोटी लोइयाँ बना लेंगे। लोइयों को ऐसे बीच से कटोरे आकार की बनाकर इसमें हम स्टफ़ को डालेंगे, जो कि मैंने तैयार कर रखा था चने दाल का। आप चाहे तो इसमें चम्मच का भी प्रयोग कर सकते हैं। मैं इसमें हाथ से ही भर ले रही हूँ ताकि अच्छे से फील हो सके। अब इसको मैं ऐसे चारों तरफ से इसको बंद कर लूँगी और अब इसको चारों तरफ से बंद करके सूखे आटे के सहारे से इसको छोटा सा पूड़ी बेल लूँगी। आप चाहें तो इसमें रिफाइन ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। रिफाइन ऑयल की सहायता से भी आप इसको बेल सकते हैं। तो मैं पूड़ियों को ज़्यादा नहीं बेल रही हूँ। अब मैं एक कढ़ाई लूँगी। मैंने लोहे का कढ़ाई लिया है। अब मैं इसमें डाल दूँगी रिफाइन ऑयल। रिफाइन ऑयल के गर्म हो जाने के बाद मैं इसमें सारी पूड़ियाँ तल लूँगी। तो देखिए हमारा रिफाइन ऑयल गर्म हो चुका है। अब इसमें वन बाई वन करके पूड़ियाँ डालेंगे। दोस्तों, अगर आप इसको डीप फ्राई नहीं करना चाहते तो आप इसका पराठा भी बना सकते हैं। आप इसको सैलो फ्राई भी करके खा सकते हैं। आपको उतना ही टेस्टी लगेगा जितना कि ये लग रहा है। और कुछ लोग पूड़ियाँ नहीं खाना चाहते तो वैसे लोग इसको पराठा के रूप में भी खा सकते हैं। दोस्तों, आप इसको कभी भी यूज़ कर सकते हैं, सुबह के लंच में, ब्रेकफास्ट में या रात के डिनर में, कभी भी आप इसको खा सकते हैं।
और इसको कभी भी सर्व कर सकते हैं। तो मैं देखिए इसको सुनहरा कर रही हूँ। ये देखिए हमारा सुनहरा हो चुका है। अब मैं इसको निकाल ले रही हूँ। ऐसे करके हम सारी पूड़ियों को तल लेंगे। ये देखिए दोस्तों, ये भी मेरा सुनहरा हो चुका है। अब मैं इसको निकाल लूँगी। तो ये देखिए दोस्तों, ये तैयार है। इसको ज़रूर से ट्राई करें और लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.